हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं mukesh sir चैनल पे। देखो बच्चों, आप लोगों को डिफरेंशियल इक्वेशन तो मैंने इसके पहले वीडियो डाल दिया है, लेकिन डिफरेंशियल का यूज करते हुए हम लोगों को दो दो तीन तीन मार्क के डेरिवेशन जैसा पार्ट्स आता है। क्या है सर ये डेरिवेशन? कुछ नहीं, आपको डिफरेंशियल इक्वेशन का यूज करते हुए आपको निकालना है यहाँ पे एक्सेलरेशन, और इसकी वैल्यू कब कहाँ होती है, मीन पोजीशन एक्सट्रीम पोजीशन में क्या होती है, ये भी इसके अंदर देखना है। तो ये सवाल है आपके लिए, state the differential equation of SHM and hence obtain an expression for the acceleration of particle performing SHM। जो SHM कर रहा है, जुप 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 जुप, जैसे स्प्रिंग का एग्जांपल लेते हो। डिस्कस करना मिनिमम एंड मैक्सिमम वैल्यू। पहले तो डिफरेंशियल इक्वेशन लिख दीजिएगा, तो आपका आंसर कैसे लिखोगे? तो डिफरेंशियल इक्वेशन है d square x upon d t square plus omega square x is equal to 0। ठीक है बेटा, ये डिफरेंशियल इक्वेशन याद होना चाहिए। D square x upon d t square, ये इधर गया तो माइनस होगा बेटा, इसी का तो बट आपको पता होना चाहिए, इसी को एक्सेलरेशन कहते हैं। क्या बेटा? डिस्प्लेसमेंट का डेरिवेटिव का डेरिवेटिव, डबल डेरिवेटिव। तो ये होगा आपका एक्सेलरेशन की वैल्यू। कितना इजी है सर? हाँ सर, इतना इजी होता है। हाँ बेटा, 2 मार्क के लिए क्वेश्चन आता है। ये होगा आपका 1 मार्क मिलेगा, हाँ 1 मार्क पक्का होगा। अब इसमें आपको पूछा है कि SHM हो रहा है, मतलब पार्टिकल ऐसे कर रहा है जूम, ये मीन पोजीशन है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है, लेकिन ये पॉजिटिव है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है बट ये निगेटिव है। आपको पता है कि मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन जाना है तो एम्पलीट्यूड ए होता है, ये भी एम्पलीट्यूड है। Maximum displacement of a particle from its mean position, उसको एम्पलीट्यूड कहते हैं। चलिए सर, बहुत बढ़िया। आप क्या करने वाले हैं? कुछ नहीं है, सबसे पहले अगर मीन पोजीशन हो तो आपका डिस्प्लेसमेंट 0 होगा। डिस्प्लेसमेंट और मीन पोजीशन यही, आप कितने अंतर चले तो 0 चले हैं। तो वैल्यू है हमारे पास एक्सेलरेशन के लिए फार्मूला है minus omega square x. X की वैल्यू अगर 0 हो तो डालने की जरूरत ही नहीं थी, डालने की क्या जरूरत है, 0 ही मिलेगी। तो एक्सेलरेशन यहाँ पे, अब 0 का मतलब क्या होगा यार, सबसे कम, तो सबसे कम मिनिमम वैल्यू। क्या मुझे सवाल में पूछा था मिनिमम वैल्यू निकालो बोल के, देखो मिनिमम बोला है। चलो ये 2 नंबर पे यहां पे x is equal to हो सकता है प्लस या माइनस। क्यों सर? एक तो प्लस के तरफ एक्सट्रीम के पोजीशन जा सकते हैं या मीन पोजीशन से निगेटिव एक्सट्रीम पोजीशन जा सकते हो, तो इसीलिए प्लस माइनस दोनों लिखा। चलो सर, एक्सेलरेशन का फार्मूला हमको पता है माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स।
यहाँ पे एक्सेलरेशन में हम लोग करवा सकते हो माइनस ओमेगा स्क्वायर, एक्स की वैल्यू प्लस माइनस ए है। तो मुझे बताओ माइनस प्लस माइनस, देखो ना ऊपर प्लस है, ये माइनस माइनस, अब ये नीचे माइनस माइनस प्लस, तो ए ओमेगा स्क्वायर। कुछ लोग कैपिटल ए भी लिख सकते हैं, नहीं तो सर हमारे बुक में कैपिटल ए आप स्मॉल ए लिख रहे। तो देखो बच्चों, आपको सबसे मेन डिफरेंशियल इक्वेशन लिखा, इसलिए यहाँ पे 2 मार्क है तो आधा मार्क, इसको आधा मार्क, 1 मार्क हो सकता है। ये मिनिमम पोजीशन निकालिए, आधा मार्क, ये आधा मार्क, ऐसे 2 मार्क के लिए सवाल आपको ये आने के चांसेस है। तो मैं बाजू हटर बेटा, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। बस स्क्रीनशॉट निकालने के बाद इसको अच्छी तरह से करो, क्योंकि इसी के ऊपर हमारी वेलोसिटी डिपेंड रहने वाली है। तो चलो यार फटाफट लिखते हैं और खत्म करते हैं। अपने दोस्तों को शेयर करना, लाइक करना, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye everyone.